दोस्तों, बीते कुछ दिनों से, महीने से भी खबर आ रही है कि Xiaomi का 12 इस सीरीज से स्मार्टफोन शुरू करने जा रहा है लॉन्चिंग। यहाँ पे दोस्तों जो स्पेसिफिकेशन से निकल के आ रहे हैं Xiaomi का xiaomi 12s Pro और xiaomi 12s smartphone. अब देखनी बात ये इसमें कि जो 12 सीरीज़ का स्मार्टफोन था उसी का रीब्रांड वर्जन होगा या फिर कुछ और अलग हटके इसमें होने वाला है। तो जाहिर सी बात है अगर इस नाम से शुरुआत सीरीज़ शुरू किया है तो यहाँ पे आपको काफ़ी कुछ ज़्यादा अपग्रेडेशन देखने को मिल सकता है। जैसे कि बात अगर हो रही है 12 प्रो, 12 अल्ट्रा, बहुत सारे चीज़ें, 11 में गया, 10 में गया सीरीज़, लेकिन यहाँ पे सीरीज़ को ख़त्म करके ना कि, और हो सकता है कि 12s में, ट्वेल्व, 12s Pro में ये आपको एक कम बजट में दिखाई दे, या हो भी सकता है कि इसमें पहले के जैसे जैसा देखता था एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन में स्नैपड्रैगन और बहुत सारी चीज़ें अपने आप में एक थी, उस तरीके का क्या ये लॉन्च करेगा या फिर कम बजट के लिए लोगों को लिए लॉन्च करने की ये पूरी प्लानिंग कर रखा है। तो उसी के बारे में हम बात करेंगे क्या कुछ कैसा है, लेकिन जो इसमें दिखाई दे रहा है फीचर्स के हिसाब से, स्पेसिफिकेशंस के हिसाब से, ये उसी का टक्कर कुछ आसपास में है। वही चीज़ें फिर से बात करूंगा। शुरू करने से पहले बता दूं, चैनल पर पहली बार आना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर जरूर प्रेस करना ताकि आपको ऐसे वीडियो देखने को मिलती रहे। तो बात हम कर रहे हैं xiaomi 12s Pro के बारे में। तो यहाँ पे पहले बता दूं मैं, ये I M E I database पर दिखाई दिए गए थे, जैसे कि स्मार्टफोन में मॉडल के कुल स्टैंडर्ड मॉडल के मुकाबले में कुछ अपग्रेडेड फीचर्स दिए जा सकते हैं, जैसे कि 12s में और 12s Pro में। अ, जैसे अगर मैं मॉडल नंबर की बात करूं तो double two six zero six one two three S C के साथ साथ यहाँ पे एक और चीज़ कोड नेम दिखाई दे रही है जिसमें यूनिकॉर्न होम कोड नेम की बात की गई थी। जैसे कि कुछ और पता चल रहा है कि इसमें xiaomi 12s Pro में MediaTek Dimensity 9000 processor भी देखने को मिल सकता है, यानी कि फ़ोन में दो वर्जन सामने आ सकते हैं कि स्नैपड्रैगन होगा और दूसरे में डायमेंसिटी चिप्स होगी। ये चीज़ें दो चीज़ कंफर्म हो रही है। और फिर एक और चीज़ इसमें दिखाई दे रहा है कि दूसरी जो मार्केट में स्क्रीन के फ्लैगशिप मौजूद के होंगे, जैसे इस फ़ोन में full H D plus foldable cover display एक सौ बीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ हैं। और फिर यहाँ पे देखा जा रहा है कि इसमें जो भी कुछ है, जैसे कि डिज़ाइन है या फिर इसमें कह लो कि आपका जैसे डिस्प्ले के लिए बात करूं, ये कवर डिस्प्ले 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को देख, देखने को मिल रहा है। और डिज़ाइन के मामले में आपको कहीं ना कहीं पीछे का जो कैमरा का मॉड्यूल है वो सेम सेम आपको 12 प्रो की जैसे ही दिखाई दे रहा है। 12 प्रो मैक्स हो सकता है या 11 भी हो सकता है, सेम, इसमें कुछ बदलाव नहीं है। अगर हम इसको बेजल्स की बात करें तो बेजल्स भी आपका कहीं ना कहीं सेम वैसे मॉडल की तरह दिखाई दे रहा है जो एग्जिस्टिंग फ़ोन है, जैसे कि ट्वेल्व, ट्वेल्व है या फिर आपको 11 में है। तो ये सारी चीज़ें निचोड़ के सामने आ रही हैं कि एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन साबित होने वाला है Xiaomi का 12s Pro और 12s। ये दोनों फ़ोन जल्द से जल्द इसी लास्ट जून तक आपको देखने को मिलेगा इंडिया में। और प्राइस क्या होगी, कैसे होगी, तो आप 12 प्रो की के हिसाब किताब अब लगा सकते हैं कि वो आसपास में प्राइस होने वाली है। बस यहाँ पे दो स्ट्रॉन्ग लीक्स थी जिसके बारे में मैंने आपसे यहाँ पे बात कर दिया है। बस दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो को पसंद आएगा। वीडियो को पसंद आए तो प्लीज़ आप लाइक करना, शेयर करना। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।